A very good morning dear aspirants, by use के government exams prep channel में आप सभी का हार देख स्वागत है दोस्तों इस lecture में हम चर्चा करेंगे this day in history segment की एक ऐसा segment जो आपके सामने प्रस्तुत करता है, एतिहास से संबंदित, कुछ ऐसे खास facts और घटनाओं को जो आपकी इन सभी आने वाली government परिक्षाओं के point of view से बहुत ही important है Along with this lecture के अंत में हम आप से शेर करेंगे कुछ बेहत लाबदाया practice questions भी that will be based on all those facts that we discuss today in this lecture तो आप अवश ही आज के सभी facts को ध्यान से समझते हुए इन practice questions के उतर देने का जरूर प्रयास कीजिएगा और इनके answers आप हमारे साथ लगातार शेर कीजिए in the comment section क्योंकि इनके निरंतर अभ्यास से भी आपको इन सभी exams में बहुत help मिलेगी तो आईए friends अब शुरू करते हैं 8 में अर्थात आज के दिनांक से जुड़े हमारे सभी important एतिहासिक facts की सबसे पहला fact आज का संबंधित है 1916 अर्थात 1916 से जब spiritual leader चिनमयानंद सरस्वती was born अर्थात अध्यात्मिक नेता चिनमयानंद सरस्वती का जन्ब आज ही के दिन हुआ था स्वामी चिनमयानंद सरस्वती जिन्हें लोग प्रिय रूप से स्वामी चिनमयानंद बुलाया जाता है was a Hindu spiritual leader and a teacher उन्होंने inspire किया था the formation of चिनमया mission which is a worldwide non-profit organization and it spreads the knowledge of Advaita Vedanta, the Bhagavad Gita, the Upanishads and other ancient scriptures इनका जन्म एरनाकुलम में हुआ था in the present day state of Kerala और इनका ओरिजिनल नाम था Bala Krishna Menon उन्होंने वर्ष 1942 में हुए Quit India Movement में भाग लिया था परन्तु इसके परिणाम स्वरूप इन्हें British सरकार द्वारा गिरफतार कर लिया गया था and much later he also began working as a journalist in the newspaper named National Herald जिसके शुर्वाद भारत के प्रथम प्रधान मंत्री जवाहरलाल नेहरू ने करी थी in the year 1938 on 8th August 1953 the Chinmaya Mission was formed inspired by the name of Chinmaya Nand Saraswati और वर्ष 1975 में the Chinmaya Mission West का संगतन हुआ था to coordinate and to organize the growing spiritual movement in the United States बाद में स्वामी Chinmaya Nand ने दुनिया भर में अध्यात्म, अध्यायन और अभ्यास के लिए कई आश्रम स्थापित के on 2nd December 1992 he is known to have addressed the United Nations और यहां इन्होंने जो टॉक दी थी उसका नाम है Planet in Crisis इनके द्वारा दिया गया concept Body Mind Intellect Chart is a teaching tool and it is extremely popular इनका निधन वर्ष 1993 में हुआ था and in 2015 एक commemorative coin इनकी स्मृति में भारत सरकार द्वारा रिलीस किया गया With this अब चल के देखते हैं कि आज का अगला fact कौन सा है तो यह संबंदित है 1929 अर्थाथ 1929 से जब इंडियन classical singer गिरिजा देवी was born अर्थाथ भारते शास्त्री गाय का गिरिजा देवी का जन्म आज ही के दिन हुआ था गिरिजा देवी was an Indian classical singer of the Senia and Banaras Gharanas उनका संबंध वरानसी से था इन उत्तरप्रदेश और इनको लोगपुरिय रूप से Queen of Thumri कहा जाता है गिरिजा देवी had made her public debut in 1949 on All India Radio in Allahabad और इन होने Banaras Gharana of Music से संबंधित कई performances दिये शी performed the पूरभी अंग ठुमरी style which is typical of this tradition इसके कारण इन होने इन musical styles का भी status elevate किया दुनिया भर बैं इनको कई genres में महारत हासल थी चैसे की कजरी, चैती and होली शी सैंग खयाल, इंडियन folk music and टपपा इनके music के शेत्र में इतने प्रभावशाली योगदान के कारण भारत सरकारद्वारा इनहें कई प्रतिष्ठित पुरुसकारों से समानित किया गया था जैसे की शी रिसीवड पद्म भूशन इन 1989, पद्म स्री इन 1972, पद्म विभूशन इन 2016 अर्थाथ सभी पद्म पुरुसकारों से इनहें समानित किया गया था Along with this, she had also received Sangeet Natak Academy Award in 1977 और यह Academy Ratna की प्राप्त करता भी थी, जिसे Sangeet Natak Academy Fellowship कहा जाता है और अब आईए, चल के देखते हैं आज का अगला फैक्ट कौन सा है यह संबांदित है 1993 से, जब Indian Marxist Philosopher Devi Prasad Chattopadhyay had passed away अर्थाथ भारतिय माक्सवादी दार्शनिक Devi Prasad Chattopadhyay का निधन आज ही के दिन हुआ था Devi Prasad Chattopadhyay was an Indian Marxist Philosopher and Writer इनका जन November 1918 को कलकत्त में हुआ था और एक बहुत ही कम आयू से इन्होंने अपने आपको Left Nationalist Movement में समर्पिक किया था by joining the Association of Progressive Writers that was formed in 1936 Devi Prasad Chattopadhyay ने कलकत्ता पश्चिम बेंगोल में सर्फपली राधा कृष्णन और S.N. दाज गुपता जैसे प्रख्याद दार्शनिकों के अंडर फिलोसफी में अपना प्रशिक्षन प्राप किया था In his writings, he aimed to illuminate science and materialism in ancient India and to trace their evolution इनके द्वारा लिखी गई कुछ प्रसिद किताबे हैं लोकायत, A Study in Ancient Indian Materialism Indian Philosophy, A Popular Outline published in 1964 What is Living and What is Dead in Indian Philosophy जोकी 1976 में प्रशिक्ष हुई इन्होंने अपनी किताबों से ये भी दर्शाने का प्रयास किया कि किस प्रकार सामाजिक विभाजन, विशेश रूप से जाती विवस्था ने भारत के विग्यानिक विकास के रास्ते में भारी रूप से बाधाएं डाली हैं अपनी प्रसिद्ध 1977 की किताब, Science and Society in Ancient India में इन्होंने ancient physicians सच आज चरक और सुसरुता के उपर भी चर्जा करी थी देवी प्रसाद चटो पाध्याय को इनके सभी योगदानों के कारण भारत सरकार द्वारा पत्म भूशन इंडिया's third highest civilian honor प्रदान किया गया था posthumously in 1998 With this, अब देखते हैं आज का अगला fact ये है कि किस प्रकार World Red Cross Day is observed on 8th May every year across the world अर्थात विश्व Red Cross दिवस आज ही के दिन विश्व भर में हर साल मनाया जाता है World Red Cross Day is observed on 8th May on the birth anniversary of Henry Dunant who was the founder of the International Committee of Red Cross Henry Dunant was also the recipient of first Nobel Peace Prize इन होने पहला Nobel Peace Prize वर्ष 1901 में पाया था together with Frederick Passy और इसके साथ ये पहले Swiss Nobel laureate भी बने थे The International Red Cross and Red Crescent Movement एक अंतराश्टरी humanitarian movement है with approximately 97 million volunteers, members and staff worldwide इसका उदेश है to ensure self-respect for all human beings by preventing and elevating human suffering इसकी स्थापना 1863 में जनेवा, Switzerland में हुई थी जहां इसके मुख्याले भीज थे थे और अगर बात करें IFRC की So this is the International Federation of Red Cross and Red Crescent Societies which was created in 1919 in the aftermath of World War I पांच संस्थापक सदस से थे इसके जो की थे Britain, France, Italy, Japan and US और पहला Red Cross Day कब मनाया गया था तो सबसे पहली बार ये दिन मनाया गया था अर्थात विश्व भर में थालिसीमिया दिवस आज के दिन मनाया जाता है विश्व थालिसीमिया दिवस प्रत्येक वर्ष 8 मई को वेश्विक स्थर पे मनाया जाता है To promote awareness about the thalassemia disorder इसके transmission को रोकने और वैक्सीन से संबंधित awareness फैलाने के लिए हर वर्ष इस तिन के कोई ना कोई विशेश थीम होती है और 2021 अर्थात वर्थमान वर्ष में आज की थीम है Addressing Health Inequalities Across the Global Thalassemia Community अब यहाँ सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न ये उड़ता है कि आखिर थालसीमिय क्या होता है तो ये एक Inherited अर्थात Genetic Blood Disorder होता है जिसमें Body Makes an Abnormal Form of Hemoglobin इसके कारण शरीर के Red Blood Cells अर्थात RBCs नश्ट होने लगते हैं और Anemia बिमारी हो जाती है Anemia वो condition है in which the body does not have enough normal healthy red blood cells ये दो प्रकार के होती है एक होता है alpha thalassemia और दूसरी होती है beta thalassemia तो अब चलके देखते हैं कौन से questions आज हमारे सामने हैं And the very first question is who had given the famous talk titled Planet in Crisis in the United Nations in 1992 अर्थात वर्ष 1992 में संग्युक्त राष्ट में Planet in Crisis नामक प्रसित वारता किस ने दी थी options है A. Swami Shivanand, B. Swami Shinmayanand Saraswati, C. Tapovan Maharaj या D. Dayanand Saraswati With this the next question is who was renowned by the name Queen of Thumri अर्थात किसे Queen of Thumri या Thumri की रानी के नाम से जाना चाता है options है A. Shruti Sadolikar, B. Shobha Guttru, C. Girija Devi या D. Kishori Amonkar With this the next question is who was the author of the book Science and Society in Ancient India अर्थात Science and Society in Ancient India नामक किताब के लेखा कौन थे options है A. Devi Prasad Chattopadhyay, B. K. N. Panikkar, C. Irfan Habib, D. Ramsharan Sharma The next question is when is the world Red Cross Day observed अर्थात विश्व Red Cross दिवस कब मनाया जाता है options है A. 7 Mai, B. 8 Mai, C. 9 Mai या D. 10th Mai The next question is who was the first recipient of Nobel Peace Prize options है A. J. H. Dunant, B. Charles Albert Gobart, C. Theodore Roosevelt या D. Frederick Bajor Now the next and the last question is when is the world Thalassemia Day observed अर्थात विश्व थालिस्व दिवस कब मनाया जाता है options है A. 8 March, B. 8 April, C. 8 Mai या D. 8 July और अब इन सभी important questions और कुछ बेहद लाबदायक facts के साथ आज के इस session को हम यही सबाप्त करते हैं इस आशा के साथ कि आप सभी को इससे बेहद लाब राप्त होगा Friends, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज आप लोग चैनल को like, share और subscribe अवश्य कीजिए और इन सभी questions के उत्तर ने रद तर share कीजिए हमारे साथ in the comment session With this, have a great day ahead Stay safe and thank you so much to all of you